हेलो इन्वेस्टर्स, मैं आपका investor Vinesh coach Roopesh Jaitly. हर बार की तरह इस बार भी एसआईपी एक पहल में इस बार हम लाए हैं एसआईपी का मकसद क्या है। तो what is the motive of SIP आज हम लोग समझेंगे। सबसे पहले ये समझिए कि एसआईपी हम करते क्यों हैं। एसआईपी हम इसलिए करते हैं कि जो अर्निंग मेंबर है वो अपनी मंथली इनकम के हिसाब से जो उसमें पैसे वो सेव कर सकता है उसको डेली, वीकली या मंथली मोड पे वो अमाउंट सेव करता है जिस अमाउंट को वो असाइन करता है कि म्यूचुअल फंड में उसको लगाना है। वो इसीलिए मंथली मोड में करता है क्योंकि वो लमसम में एक साथ बहुत सारे पैसे हर बार नहीं लगा सकता या मंथली बेसिस पे नहीं लगा सकता। लमसम में डिफरेंट तरीके से साल, दो साल या पाँच साल में एक बार लगा सकता है, लेकिन एसआईपी को वो इस मोड के थ्रू या मंथली मोड के थ्रू हर महीने इन्वेस्ट कर सकता है एक सर्टेन अमाउंट। इसलिए सबसे पहले मोटिव के बारे में उसको समझिए कि इस तरह से लगाए वो पैसे, चूँकि उसकी जो अर्निंग आ रही है, जो इनकम आ रही है, उसी में से वो पैसे कुछ असाइन करे और उनको मंथली बेसिस पे लगाए। तो आगे इसमें किस तरह से वो पैसे लगाता है और क्यों लगाता है या उसका मकसद क्यों होना चाहिए, और एसआईपी का जो बार-बार हम लोग बात करते हैं कि एसआईपी क्यों लगानी चाहिए, क्यों अच्छी है या क्यों रिटर्न अच्छे देती है, उसमें कई सारी चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले एसआईपी क्यों अच्छी होती है या रिटर्न्स क्यों और, और दूसरे इंस्ट्रूमेंट से या दूसरे एवेन्यू से बेहतर देती है, तो उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि वो आप मंथली बेसिस पे पैसे लगाते हैं और वहाँ पे वो आपको रुपी कॉस्ट एवरेजिंग देती है। क्यों? क्योंकि बाज़ार घटती बढ़ती रहती है बार-बार और इसीलिए लॉन्ग टर्म एसआईपी ज़्यादा अच्छी रहती है, बिकॉज लॉन्ग टर्म में आपको वो एक एवरेजिंग बहुत अच्छी देती है। वही यूनिट्स जो आप पाँच हज़ार रुपये में ख़रीद रहे थे, जब बाज़ार गिरती है तो वो आपको ज़्यादा यूनिट्स देती है और जब बाज़ार बढ़ी होती है तो यूनिट्स कम रहती हैं। इसी तरह से उसकी flexibility भी है कि आपने जैसे पाँच हज़ार रुपये आज शुरू करे और आपकी इनकम साल दर साल जैसे बढ़ रही है या इंक्रीमेंट सैलरी वाइज सैलरी में हैं आप, तो वहाँ पे जो इंक्रीमेंट लग रहे हैं उसके हिसाब से आप अपनी एसआईपी बढ़ाते हैं। तो यहाँ flexibility बहुत है। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो हर साल जो आपका बिजनेस में इनकम बढ़ती है उसके हिसाब से भी आप अपनी एसआईपी को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ flexibility बहुत है। उसके बाद यहाँ पे रिस्क थोड़ा कम है। अगर आप लॉन्ग टर्म लगाते हैं तो रिस्क ऑटोमेटिकली कम हो जाता है, बिकॉज यहाँ पे एवरेज मिलता है आपको जितने भी साल के लिए आप लगा रहे हैं। इसके बाद आपको फ़ायदा यहाँ पे ये भी होता है कि अगर कोरोना या यूक्रेन रशिया वॉर टाइप की सिचुएशन होती है तो उसमें जो आपकी एसआईपी चल रही है वो आपको रिटर्न्स बेहतर करके देती है, बिकॉज कोरोना में आपने देखा कि बाज़ार कितनी नीचे चली गई थी, लेकिन जिनकी एसआईपी चल रही थी या जिन्होंने एसआईपी नहीं रोकी थी उनको ज़्यादा फ़ायदा हुआ, क्योंकि किसी को भी नहीं मालूम कि ऐसी सिचुएशन कभी आएगी। लेकिन अगर आप एसआईपी लगाते रहते हैं या उसको कंटिन्यूस मोड में रखते हैं तो आपको वहाँ फ़ायदा ये हुआ कि जब बाज़ार गिरी तो भी आपको यूनिट्स मिले, लेकिन वो यूनिट्स बहुत ज़्यादा थे। जैसे कि पहले आपको कम मिल रहे थे, लेकिन कोरोना वॉर की वजह, कोरोना की वजह से वो बहुत ज़्यादा नीचे हो गया बाज़ार, इसलिए आपको यूनिट्स ज़्यादा मिले। तो इस तरह से एसआईपी का जो मकसद है वो आपका तभी पूरा होता है जब आप उसको लॉन्ग टर्म रखें।
शॉर्ट टर्म एसआईपी में बहुत फ़ायदा नहीं होता। शॉर्ट टर्म एसआईपी के लिए हम अपने अगले वीडियो में किसी में बात करेंगे जिसको शॉर्ट या ग्रेट ब्लास्ट एसआईपी बोलते हैं, उसको भी बताएंगे कि शॉर्ट टर्म एसआईपी किस तरह से करनी चाहिए और उसके क्या फ़ायदे हैं। आज के इस वीडियो में motive of एसआईपी में इतना ही, जिसमें आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप अगर अर्निंग मेंबर हैं तो आपकी एसआईपी ज़्यादा देती है। अगर आप उसको लमसम में करते हैं तो फ़र्क रहता है। इसको इस तरह समझिए, दोबारा से इसको रिकैप करने के लिए समझिए कि अगर एसआईपी आप अपने पैसे से इस तरह से करें कि बैंक में आपने दो लाख रुपए डाल दिए और उसी से आप चाहें कि पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी निकलती रहे तो ये ठीक नहीं है। इसीलिए मैंने कहा कि अर्निंग मेंबर अपनी उस इनकम से करें जो कि उनकी सैलरीड या मंथली इनकम आ रही है, उससे वो एसआईपी चलाएं। ऐसा कभी ना करें कि आपने एक साथ दो लाख रुपए डाल दिए और पाँच हज़ार रुपये की एसआईपी आपकी कितने महीने चल रही है, दो लाख को डिवाइड कर लीजिए, बीस महीने के लिए या चालीस महीने के लिए आपने उस पैसे को बैंक में डाल दिया और उसी से एसआईपी चल रही है, तो वो आपको नुकसान देगी। बिकॉज बैंक में पैसे डालने या लिक्विड फंड में पैसे डालने का मतलब आपको तीन से चार परसेंट का रिटर्न ही आएगा। तो ऐसा ना करें। इसीलिए आज इस एसआईपी का मकसद या what is motive of SIP, इसीलिए ये वीडियो आपके लिए है और इसको ध्यान से देखें और एसआईपी अपने मंथली इनकम से ही करें। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।